Hello everyone, welcome to OnlyIAS। स्वागत है आप सभी का करंट अफेयर्स के हमारे इस वीकली प्रोग्राम में, जिसमें हम Science & Technology से रिलेटेड करंट अफेयर्स के इश्यूज को डिस्कस करते हैं और साथ में प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को भी डिस्कस करते हैं। तो इस वीक हमें तीन इंपॉर्टेंट इश्यूज डिस्कस करने हैं। पहला इंपॉर्टेंट इशू है नासा का पहला ग्लोबल वाटर सर्वे। अब ये सर्वे चूंकि स्पेस से किया जाएगा तो ऐसे में नासा ने इसके लिए एक सैटेलाइट को लॉन्च किया है, तो हम यहां पर जानने की कोशिश करेंगे कि उस सैटेलाइट का नाम क्या है, उसकी स्पेसिफिकेशंस क्या है और ये किस प्रकार से हमारी सहायता कर सकता है वाटर मैनेजमेंट में। नेक्स्ट टॉपिक जो हमें डिस्कस करना है वो फ्यूजन एनर्जी को लेकर है। यहां पर अभी अमेरिका के कुछ साइंटिस्ट ने फ्यूजन एनर्जी को लेकर एक अचीवमेंट हासिल किया है, तो हम जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर ये फ्यूजन एनर्जी होती क्या है, फिशन एनर्जी से ये किस प्रकार डिफरेंस है, फ्यूजन एनर्जी के क्या-क्या बेनिफिट्स हो सकते हैं, इसके सामने क्या-क्या चैलेंजेस हो सकते हैं और इसके लिए जो इंटरनेशनल लेवल पर प्रोग्राम चलाए जा रहे हैं वो भी मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा। और ये आपके एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। रीजन ये है कि इससे रिलेटेड क्वेश्चन 2018 के मेंस में पूछा जा चुका है। ओके, और इस डिस्कशन के बाद आप उस क्वेश्चन को इजीली सॉल्व भी कर पाएंगे। ओके, चलिए नेक्स्ट टॉपिक जो हमें डिस्कस करना है वो अग्नि 5 का है। अग्नि 5 को रिसेंटली टेस्ट किया गया है और ये भी आपके एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। प्रीलिम्स एग्जामिनेशन में इसको लेकर भी एक क्वेश्चन पूछा गया है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं लेक्चर को एक छोटी सी इंफॉर्मेशन के साथ। तो जैसा आप सभी जानते हैं, दिसंबर मंथ बहुत तेजी से खत्म हो रहा है। ऐसे में जो एस्पिरेंट कंफ्यूजन की स्थिति में है कि उन्हें मेंस स्टार्ट रखना चाहिए या फिर प्रीलिम्स पे पूरा फोकस कर देना चाहिए या कंबाइंड प्रिपरेशन को ही कंटिन्यू करना चाहिए, उनके लिए हम मेगा विन प्रोग्राम लेकर आ रहे हैं। यहाँ पर आपको 15 मेंस के टेस्ट मिलेंगे, 3 एसए के टेस्ट मिलेंगे और स्पेशल फीचर हमारा ये होगा कि आपको हर टेस्ट से पहले हम एक गाइडेंस वीडियो प्रोवाइड कराएंगे। गाइडेंस वीडियो का ऑब्जेक्टिव है आपको एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट के बारे में गाइड करना कि आपको इस सब्जेक्ट को कैसे कवर करना है। सेकेंड थिंग, यहां आपको अप्रोच सेशन मिलेगा। अप्रोच सेशन का मतलब है आपको मेंस के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स को एनालाइज करते हुए ये समझाया जाएगा कि किसी एक पर्टिकुलर टॉपिक को आप कैसे कवर करेंगे, उसके कौन-कौन से डायमेंशंस आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ठीक है, अब ये चीज अगर आप जान जाते हैं तो आप मेंस में बहुत अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं। और हर टेस्ट के बाद हम आपको एनालिसिस भी प्रोवाइड कराएंगे, one to one mentorship provide कराएंगे और आपको अटेम्प्ट देने में फ्लेक्सिबिलिटी मिलेगी। और फ्लेक्सिबिलिटी का यहाँ पर मतलब है कि आपको हमारा शेड्यूल फॉलो करने की जरूरत नहीं है। आप जिस सब्जेक्ट में ज़्यादा कॉन्फिडेंट फील कर रहे हैं, जो सब्जेक्ट आपको ज़्यादा लगता है कि प्रिपेयर्ड है, उसका टेस्ट आप पहले दे सकते हैं। Okay, online and offline fees यहाँ पर लिखी हुई है और इसमें एनरोल आप अभी भी कर सकते हैं। और अगर आपको कोई फर्दर क्वेरी हो इस प्रोग्राम के बारे में तो आप हमें कॉल कर सकते हैं इस नंबर पर और आप हमें मेल भी ड्रॉप कर सकते हैं।
चलिए वापस आते हैं फर्स्ट टॉपिक पर, that is first global survey of earth surface water. अब ये टॉपिक आपके स्पेस टेक्नोलॉजी से रिलेटेड है और ये एग्जामिनेशन में, स्पेशली प्रीलिम्स एग्जामिनेशन में आपसे पूछा जा सकता है। कंटेक्स्ट मैंने आपको बता दिया कि नासा ने एक सैटेलाइट लॉन्च किया है। अब सैटेलाइट की इमेज आप यहां पर देख सकते हैं। इस सैटेलाइट से बेनिफिट क्या है मेनली, तो आप जानते हैं कि क्लाइमेट चेंज एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम बना हुआ है पूरे विश्व के सभी देशों के लिए, ठीक है। तो ऐसे में क्लाइमेट चेंज को किस तरीके से मैनेज किया जा सकता है, वाटर को किस तरीके से मैनेज किया जा सकता है, उसी ऑब्जेक्टिव से इस सैटेलाइट को लॉन्च किया गया है। अगर स्पेसिफिकेशन की बात करें या फिर पहले देख लेते हैं एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को, तो सबसे पहला पॉइंट आपको इस सैटेलाइट का नाम याद रखना है। इसका नाम है स्वॉट, यानी कि surface water and ocean topography satellite. जैसे कि इसके नाम से ही पता लग रहा है ये किन चीजों को मेजर करेगा। एक तो ये मेजर करेगा सरफेस वाटर को, दूसरा ओशन टोपोग्राफी को भी ये मेजर करने का काम करेगा। जब हमने प्रीवियस लेक्चर में बात की थी रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट की, तो मैंने आपको बताया था कि जब हम सैटेलाइट को लॉन्च करते हैं तो उसमें दो प्रकार की टेक्नोलॉजी का यूज करते हैं। एक तो हो सकता है ऑप्टिकल, ठीक है सर। ऑप्टिकल का मतलब होता है ये सैटेलाइट सनलाइट पर बेस्ड होते हैं और केवल दिन के समय ही काम कर सकते हैं, रात में ये काम नहीं कर सकते, और ये टेक्नोलॉजी आउटडेटेड हो चुकी है, ठीक है। तो अब जो सैटेलाइट यूज किए जाते हैं वो माइक्रोवेव या फिर रेडार टेक्नोलॉजी पर बेस्ड होते हैं। तो ये जो सैटेलाइट आपने अभी देखा है सोट, इसमें भी एडवांस माइक्रोवेव रेडार टेक्नोलॉजी का यूज किया जाएगा और इसे यूज करने के बेनिफिट ये होंगे कि ये सैटेलाइट हमें हाई डेफिनेशन का मेजरमेंट दे सकेगा। अब किस चीज का मेजरमेंट हमें करना है? वर्ल्ड में जितने भी ओशन हैं, लेक हैं, रिजर्वॉयर्स हैं और रिवर्स हैं, उन सभी का मेजरमेंट इस सैटेलाइट के द्वारा किया जाना है। तो ये चीज ध्यान में रखिएगा कि ये केवल यूएसए सेंट्रिक नहीं है, ऐसा नहीं है कि केवल यूएसए के ही नदी या फिर रिजर्वॉयर्स या फिर लेक्स को ये मेजर करेगा। इसका वर्ल्ड, पूरे वर्ल्ड में सभी जो क्षेत्र हैं पानी से संबंधित, उनका मेजरमेंट करना इसका ऑब्जेक्टिव रखा गया है। अब यहां पर और क्या-क्या बेनिफिट्स मिल सकते हैं इससे, ये ओशन सर्कुलेशन मॉडल को काफी ज्यादा इन्हांस करेगा। इसके अंतर्गत क्या-क्या चीजें आ जाती हैं, जैसे ओशन करंट का फ्लो किस तरीके से हो रहा है, उसमें किस तरीके के चेंजेस आ रहे हैं, इन सभी को मेजर करने के लिए भी ये सैटेलाइट हमारी हेल्प कर सकता है। इसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो इस सैटेलाइट की है और जो पूरा वर्ल्ड इस समय एक चैलेंज फेस कर रहा है, वो है वाटर सप्लाई की कमी। आपने सुना भी होगा न्यूज़पेपर में कि भारत में भी कई सिटीज ऐसे हैं जहां पर पानी की बहुत ज्यादा कमी हो गई है। तो इस सैटेलाइट के माध्यम से हम ऐसे क्षेत्रों को चिन्हित कर सकते हैं जहां पर पानी की कमी है और वहां पर फ्रेश वाटर सप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। सो ये इसका एक अगला रेलिवेंस है। और उसके बाद जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है एक और, वो ये है कि इस सैटेलाइट के माध्यम से हम ये भी समझने की कोशिश करेंगे कि ओशन किस प्रकार से एटमॉस्फेरिक हीट को अब्सॉर्ब करते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड को अब्सॉर्ब करते हैं, ठीक है। इससे बेनिफिट क्या होगा, इससे एक तो देखिए इंपैक्ट पड़ता है इन दोनों ही चीजों का ओशन के इकोसिस्टम पर, और दूसरा इसका इंपैक्ट पड़ता है ग्लोबल वार्मिंग पर। तो अगर आप इन चीजों को समझने में सक्षम हो जाते हैं कि किस प्रकार से ओशन एटमॉस्फेरिक हीट और कार्बन डाइऑक्साइड को अब्जॉर्ब कर रहा है, तो आप उसको मैनेज भी कर सकते हैं, और मैनेज कर सकते हैं तो क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड जो प्रॉब्लम्स हैं उनको इजीली टैकल भी कर सकते हैं। ठीक है, अब ये टॉपिक आपका यहाँ कंप्लीट हो जाता है, इससे ज्यादा आपको कुछ भी इस टॉपिक में पढ़ने की जरूरत नहीं है। चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पर, दैट इज अग्नि 5। ये topic again science and technology के डिफेंस वाले टॉपिक से रिलेट करना है आपको, और कंटेक्स्ट ये है कि रिसेंटली स्ट्रेटेजिक फोर्स कमांड ने अभी अग्नि 5 मिसाइल को टेस्ट किया है एपीजे अब्दुल कलाम आइलैंड से, जो कि ओडिशा में है। ठीक है, एक तो ये चीज आप ध्यान रखिएगा। उसके अलावा मैं आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन दिखा देता हूं कि अग्नि 5 से रिलेटेड किस तरीके के क्वेश्चन पूछे गए हैं, सो डेट आपको यहां पर पता लग जाएगा कि आपको इस टॉपिक को किस वे में प्रिपेयर करना है। सो देखिए, 2014 में एक क्वेश्चन पूछा गया है डायरेक्टली अग्नि 4 मिसाइल से। क्वेश्चन है अग्नि 4 मिसाइल के बारे में कुछ स्टेटमेंट है, आपको करेक्ट स्टेटमेंट मार्क करना है। पहला स्टेटमेंट दिया है कि अग्नि 4 एक सतह से सतह पर वार करने वाली मिसाइल है। दूसरा, इस मिसाइल में तरल ईंधन का प्रयोग किया जाता है। और तीसरा, इस मिसाइल की सहायता से एक टन के न्यूक्लियर वेपन को आप 7500 किलोमीटर तक लेकर जा सकते हैं। ओके, अब इसका आंसर क्या है ये सभी आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। This is question number 1, तो आप लोगों का रिस्पॉन्स क्वेश्चन नंबर 1 के रूप में आना चाहिए। ठीक है, इसके अलावा देखिए सेकंड क्वेश्चन और बता देता हूं मैं आपको। 2018 में एक और क्वेश्चन आया था और क्वेश्चन है terminal high altitude area defence के बारे में। ये कुछ न्यूज में देखने को मिलता है, तो ये क्या चीज है आपको ये बताना था। ठीक है, तो हम चूंकि मिसाइल के बारे में पढ़ रहे हैं तो ऐसे में कोई भी टेक्नोलॉजी जो आपको दिखाई दे न्यूज़पेपर में वो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो इसका क्या आंसर होगा ये भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि ये रेडार सिस्टम है, मिसाइल प्रोग्राम है भारत का, या फिर अमेरिका का एंटी मिसाइल सिस्टम है, या फिर डिफेंस कोलैबोरेशन है जापान और साउथ कोरिया का। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं अग्नि 5 के स्पेसिफिकेशन पर। देखिए, जब भी हम मिसाइल्स का निर्माण करते हैं तो अक्सर मिसाइल्स का निर्माण न्यूक्लियर वेपन को डिप्लॉय करने के लिए किया जाता है, है ना। ऐसा नहीं होता, बहुत रेयर ही चांस होता है कि हम मिसाइल के माध्यम से कोई अदर वेपन्स को ड्रॉप करें। ओके, तो it is nuclear capable missile. अब मिसाइल में कई कैटेगरी हो सकती हैं, लाइक कुछ मिसाइल ऐसी होती हैं जो सरफेस से सरफेस पर वार करती हैं, मतलब अर्थ पर ही रहेंगी वो और अर्थ पर ही किसी दूसरे टारगेट को हिट करेंगी। दूसरा होता है सरफेस टू एयर मिसाइल। अब सरफेस टू एयर का मिसाइल का मतलब क्या है, ये मिसाइल तो सरफेस पर रहेगी लेकिन टारगेट किसको करेगी, टारगेट करेगी किसी यूएवी को या फिर किसी प्लेन को या फाइटर जेट को। इस तरीके की मिसाइल को हम सरफेस टू एयर मिसाइल कहते हैं।
अग्नि फाइव की बात करें तो Agni five surface to surface missile है, ठीक है, और ये एक बैलिस्टिक मिसाइल है। अभी हम डिफरेंस भी समझेंगे कि बैलिस्टिक मिसाइल क्या होती है और क्रूज मिसाइल क्या होती है। इसमें तीन स्टेज के सॉलिड फ्यूल को यूज किया जाता है। देखिए ये आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं दोनों फैक्ट। इसमें एक तो तीन स्टेजेस हैं, किसी भी मिसाइल में अलग-अलग स्टेजेस होते हैं जिसमें आप फ्यूल्स रखते हैं, और इनके तीनों ही स्टेजेस में सॉलिड फ्यूल का यूज किया गया है। अच्छा, अब सर क्वेश्चन ये आता है कि मिसाइल्स में हम सॉलिड फ्यूल का ही यूज क्यों कर रहे हैं? रीजन ये है कि अगर मान लीजिए मिसाइल में आपने लिक्विड फ्यूल का यूज कर लिया, ठीक है, लेकिन मिसाइल हर रोज तो आप इस्तेमाल नहीं करते हैं, तो ऐसे में लिक्विड फ्यूल पर बेस्ड मिसाइल में कोरोजन की प्रॉब्लम हो सकती है। मान लीजिए इन फ्यूचर भारत की कहीं पे लड़ाई हो गई, तो ऐसे में भारत अपनी अग्नि मिसाइल को लेकर आता है और उसमें पता लगा कि इसमें तो लीकेज की प्रॉब्लम हो गई या इसमें जंग लग गया, तो ऐसे में हम फिर कैसे प्रॉब्लम को टैकल कर पाएंगे। ओके, तो इसी रीजन की वजह से मिसाइल में सॉलिड फ्यूल्स का यूज किया जाता है। अब इसको डेवलप किसने किया था? ये डेवलप किया गया था डीआरडीओ के द्वारा, और इसके लिए हमारे इंडिया में 1982 और 83 में एक प्रोग्राम चलाया गया था जिसका नाम था आईजीएमडीपी, मतलब integrated guided missile development programme. और इस प्रोग्राम के अंतर्गत भारत ने पांच प्रकार की मिसाइल्स को डेवलप किया जिसके नाम है पृथ्वी, अग्नि, त्रिशूल, नाग और आकाश। अब इन एक एक मिसाइल के बारे में थोड़ी थोड़ी सी ब्रीफ में इंफॉर्मेशन दे देता हूं। जो पृथ्वी मिसाइल है ये सरफेस टू सरफेस मिसाइल है, ठीक है, तो सतह से सतह पर ये वार करेगी। अग्नि मिसाइल की बात करें तो again surface to surface category में आती है। त्रिशूल की बात करें तो आपने अगर थोड़ा सा धार्मिक चैनलों को देखा होगा, धार्मिक वीडियो को देखा होगा, तो त्रिशूल में क्या होता है, जमीन पर एक व्यक्ति खड़ा होता है, त्रिशूल फेंकता है आकाश में और किसी दूसरे व्यक्ति को वहां पर मार दिया जाता है। तो ऐसे में आप उसी त्रिशूल से एज्यूम कर सकते हैं कि ये जो मिसाइल है वो सरफेस टू एयर कैटेगरी की मिसाइल है। उसके बाद एक मिसाइल है नाग। अब ये जो नाग मिसाइल है ये काफी इंटरेस्टिंग है। ये एक एंटी गाइडेड टैंक मिसाइल है या फिर एंटी टैंक मिसाइल हम इसको कहते हैं। बैटलफील्ड में बहुत सारे टैंक्स का यूज होता है, उन टैंक्स को डिस्ट्रॉय करने में नाग मिसाइल हमारे काम आती है। और ये missile fire and forget concept पर बेस्ड है। फायर एंड फॉरगेट मतलब अगर आपने इसको एक बार फायर कर दिया तो आप भूल जाइए, आपको चिंता करने की कोई बात नहीं है। नाग मिसाइल अपने काम को सही तरीके से परफॉर्म करेगी और जो टैंक आपने इसको दिया है उस टैंक को ये डिस्ट्रॉय करके ही वापस आएगी। इवन वापस नहीं आती है मतलब मिसाइल डिस्ट्रॉय हो जाएगी और टैंक को भी डिस्ट्रॉय कर दिया जाएगा। उसके बाद आकाश मिसाइल है। Akash missile again surface to air category की मिसाइल है, ठीक है।
तो ये हमने कुछ अलग इंफॉर्मेशन थोड़ी सी देख ली सभी मिसाइल्स के बारे में। अब देखिए यहाँ पर अग्नि फाइव का एक टाइप है। अग्नि टाइप को, अग्नि को हम कई रेंज में जो है डेवलप करते हैं। मीडियम से लेकर ये इंटर कॉन्टिनेंटल वर्जन तक हो सकती है। यहाँ पर आप इसके इस रेंज को देख सकते हैं। अग्नि वन की रेंज जो है वो 700 किलोमीटर है, अग्नि टू की रेंज 2000 किलोमीटर है, उसके बाद 2500 किलोमीटर, 3500 किलोमीटर। तो इस तरीके से इसकी रेंज जो है वो बढ़ती जाती है। और अग्नि फाइव की जो रेंज है वो फिफ्टी फाइव हंड्रेड से फिफ्टी एट हंड्रेड किलोमीटर तक पहुंच जाती है। ओके, अब यहाँ वेट वगैरह, लेंथ वगैरह आपको पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है। चलिए नेक्स्ट थिंग बात करते हैं टाइप्स ऑफ मिसाइल पर। देखिए मिसाइल दो प्रकार की होती हैं। बेसिकली आप इसको दो कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं। पहली होती है क्रूज मिसाइल और दूसरी होती है बैलिस्टिक मिसाइल। क्रूज मिसाइल में एयर ब्रीदिंग इंजन का यूज किया जाता है क्योंकि ये केवल एटमॉस्फेयर में रहती हैं, एटमॉस्फेयर से बाहर ये ट्रेवल नहीं कर सकती, ठीक है, क्योंकि इसके इंजन में ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है और ये ऑक्सीजन हमें एटमॉस्फेयर से ही मिलता है। तो ये बेसिकली शॉर्ट रेंज की होती हैं, ठीक है, तो शॉर्ट रेंज की मिसाइल है। इसके अलावा बैलिस्टिक मिसाइल की बात करें तो एक तो इसमें लॉन्ग रेंज होगा और ये एटमॉस्फेयर से बाहर ट्रेवल करेगी। जैसे आप यहां पर ट्रेजेक्ट्री देख सकते हैं, ये जो ग्रीन वाली ट्रेजेक्ट्री आपको दिखाई दे रही है ये बैलिस्टिक मिसाइल की ट्रेजेक्ट्री है, ठीक है। अब प्रॉब्लम ये आती है सर, अगर मिसाइल लॉन्ग रेंज की होगी तो ऐसे में दुश्मन अगर मान लीजिए यहां पर है तो दुश्मन आपकी मिसाइल को एक प्लेस पर जाकर ट्रैक कर लेगा, और अगर ये मिसाइल ट्रैक कर ली गई तो ऐसी कंडीशन में इसको इंटरसेप्ट भी किया जा सकता है इजीली, है ना। आपको पता है कि बॉम्ब गिरने वाला है तो आप उसको इंटरसेप्ट कर सकते हैं। लेकिन यहीं पर क्रूज मिसाइल की बात करें तो क्रूज मिसाइल इजीली डिटेक्ट नहीं हो सकती, ओके, उसकी स्पीड बहुत ज्यादा होती है। एक कैटेगरी की मिसाइल और होती है जिसको हम हाइपरसोनिक ग्लाइडर मिसाइल भी कहते हैं, ठीक है। अब ग्लाइडर मिसाइल बेसिकली है क्या, इसमें स्पीड बहुत ज्यादा है, हाइपरसोनिक, ठीक है। जैसे क्रूज मिसाइल को हम तीन कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं, सबसोनिक, सुपरसोनिक एंड हाइपरसोनिक। तो ये जो ग्लाइडर मिसाइल है ये हाइपरसोनिक वाली कैटेगरी में आती है और यहां पर इस मिसाइल को ट्रैक कर पाना बड़ा मुश्किल होता है क्योंकि इसका कोई राइट ट्रैक नहीं होता, ठीक है। जैसे आप देख रहे होंगे यहां पर कि ये मिसाइल पहले थोड़ा सा ऊपर गई, उसके बाद फिर से नीचे आई और फिर सीधे सतह पे जाके वार कर रही है। तो इसकी ट्रेजेक्टरी निर्धारित नहीं होती है, इसके कोर्स को आप बार-बार चेंज कर सकते हैं। So this is special thing और इसीलिए इसको ट्रैक कर पाना बड़ा मुश्किल हो जाता है, ओके। चलिए, तो ये हमने मिसाइल के बारे में कंप्लीट डिस्कशन कर लिया। इसके बाद ये टॉपिक आपका कंप्लीट हो जाता है। अब आपको यहाँ कुछ भी इस टॉपिक में पढ़ने की जरूरत नहीं है। आते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक पर, दैट इज फ्यूजन एनर्जी, और ये आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसको आप रिलेट करेंगे जीएस पेपर थ्री के साथ, और यहाँ आपका एक टॉपिक लिखा हुआ है awareness in the field of IT, space, computer, robotics, nano technology, biotechnology and issues related to इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स। ठीक है, कंटेक्स्ट क्या है? कंटेक्स्ट मैंने आपको अभी एक बताया था कि अमेरिका के कुछ रिसर्चर्स ने फ्यूजन एनर्जी के क्षेत्र में कुछ अचीवमेंट हासिल किया है और ये अचीवमेंट है net energy gain. Sir net energy gain का मतलब क्या होता है? नेट एनर्जी गेन का मतलब है फ्यूजन रिएक्टर को चलाने के लिए हमें कुछ एनर्जी की आवश्यकता होती है। ठीक है, जब आप फ्यूजन रिएक्टर को देने वाली एनर्जी से ज्यादा एनर्जी प्राप्त कर लेते हैं तो इसी को हम कहते हैं net energy gain. For example, अगर आपने एक्स अमाउंट ऑफ एनर्जी को इन्वेस्ट किया फ्यूजन रिएक्टर को चलाने के लिए और आपने टू एक्स एनर्जी को प्राप्त कर लिया है ना रिएक्टर को चलाने के बाद, तो ये जो टू एक्स है यहां पर आपका नेट एनर्जी गेन निकल कर आता है। आई होप कि ये चीज क्लियर हो गई है। अब ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्यों है, देखिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन दिखाता हूं आपको, मेंस का एक 2018 में पूछा गया था। क्वेश्चन है, भारत की जो एनर्जी डिमांड है वो लगातार बढ़ रही है, तो ऐसे में क्या इंडिया को अपने न्यूक्लियर एनर्जी प्रोग्राम को एक्सपेंड करना चाहिए? यहां पर आपको कुछ फैक्ट्स एंड फियर बताने थे जो कि न्यूक्लियर एनर्जी से रिलेटेड है। ठीक है, अब ये क्वेश्चन आप इजीली सॉल्व कर पाएंगे, इस टॉपिक को जरा अच्छे से समझिएगा। चलिए fusion energy and fission energy, energy में पहले डिफरेंस करते हैं। देखिए sir, nuclear fission, nuclear fusion का मतलब क्या होता है? ये एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें हम दो लाइट एटॉमिक न्यूक्लियस को कंबाइन करके एक हैवी न्यूक्लियस में कन्वर्ट करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आप हाइड्रोजन के दो आइसोटॉप्स ले लीजिए, ठीक है, एक होता है ड्यूटेरियम और दूसरा आप ले लीजिए ट्राइशियम। सो इस वाले फोटो में जरा थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, यहां पर आपने ड्यूटेरियम ले लिया और यहां ट्राइसियम ले लिया, दोनों ही हाइड्रोजन के आइसोटॉप हैं और बहुत हल्के न्यूक्लियस होते हैं। इन दोनों को आप फ्यूज करेंगे तो यहां पर फ्यूजन एनर्जी आ रही है और फ्यूज करने के बाद ये एक हैवी न्यूक्लियस में कन्वर्ट हो जाता है, हीलियम में कन्वर्ट हो जाएगा और इसके बाद यहां पर आपको बहुत सारी एनर्जी मिलेगी और इसी एनर्जी को आप यूज कर सकते हैं इलेक्ट्रिसिटी बनाने के लिए। ठीक है, तो ये हो गया फ्यूजन प्रोसेस। नाउ बात करें अगर फिशन प्रोसेस की, तो न्यूक्लियर फिशन में क्या होता है, एक हैवी न्यूक्लियस होता है और इसको हम, अ, न्यू-, अ, इलेक्ट्रॉन की बॉम्बार्डिंग के द्वारा इसको दो छोटे-छोटे न्यूक्लियस में कन्वर्ट कर देते हैं। तो जैसे आपने यूरेनियम, अ, बेस्ड रिएक्टर के बारे में सुना होगा, वहां पर इसी टेक्नोलॉजी का यूज किया जाता है। ठीक है, तो हैवी एटम को दो स्मॉल एटम में यहां पर डिवाइड कर दिया जाता है।
इसके बाद फ्यूजन एनर्जी यूज कहां पर होती है? देखिए फ्यूजन एनर्जी अपने आप में काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है और जो आप सन देख रहे हैं या स्टार्स देख रहे हैं रात में, उन सभी में ये फ्यूजन एनर्जी यूज होती है। तो आप समझ सकते हैं कि फ्यूजन एनर्जी से कितनी ज्यादा हीट जनरेट होगी। गर्मियों के मौसम में अगर आप धूप में थोड़ी देर रह लें पृथ्वी पर, जबकि सूर्य इतनी ज्यादा दूर है आपसे, तो भी आप सहन नहीं कर पाएंगे। तो ऐसे में फ्यूजन एनर्जी को पृथ्वी पर प्राप्त करना, आप सोच सकते हैं कि कितना ज्यादा चैलेंजिंग होगा। मतलब सन के बराबर का टेम्परेचर आपको पृथ्वी पर गेन करना है। So this is the main challenge. चलिए खैर आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि फ्यूजन में एक्चुअल में प्रोसेस होता क्या है। देखिए फ्यूजन एनर्जी को प्राप्त करने के लिए हमें तीन चीजों की आवश्यकता होती है, ठीक है। अच्छा, पहले तो आप ये समझिए कि, अ, ये प्रोसेस के लिए हमारी रिक्वायरमेंट्स क्या है, इसके लिए क्या चीज आपको चाहिए होगी। तो सबसे पहली चीज जो फ्यूजन के लिए चाहिए वो है प्लाज्मा। सर प्लाज्मा क्या होता है? ये बॉडी वाला प्लाज्मा नहीं है जो डेंगू में जरूरत पड़ती है, वो वाले प्लाज्मा की यहाँ पे नीड नहीं है। तो यहाँ पर प्लाज्मा जो है बेसिकली मैटर का फोर्थ स्टेट है। आप जानते होंगे, बचपन से पढ़ा होगा, सॉलिड, लिक्विड, गैस, इन तीन स्टेट के बारे में सभी जानते हैं। जो फोर्थ स्टेट है वो है प्लाज्मा, ठीक है सर। प्लाज्मा बेसिकली है क्या? ये एक हॉट चार्ज्ड गैस होती है जिसमें कुछ पॉजिटिव आयंस होते हैं, ठीक है, और लगभग लगभग सिमिलर मात्रा में इसमें नेगेटिव चार्ज्ड इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो दोनों की मात्रा लगभग लगभग समान होती है, ठीक है। अब ये जो मटेरियल है प्लाज्मा, ये अपने आप में एक डिस्टिंक्ट प्रॉपर्टी दिखाता है, मतलब इसकी प्रॉपर्टी सॉलिड, लिक्विड और गैस तीनों से बिल्कुल अलग होती है और हमें फ्यूजन के लिए ये प्लाज्मा ही रिक्वायर्ड होता है, ठीक है। चलिए next, why fusion is important. Sir fusion का इंपॉर्टेंस क्या है, हम इस टेक्नोलॉजी की तरफ मूव क्यों कर रहे हैं? तो सबसे पहली चीज, जो न्यूक्लियर फ्यूजन के दौरान वेस्ट प्रोड्यूस होता है वो बहुत कम रेडियो एक्टिव है, ठीक है। और आप जानते हैं कि रेडियो एक्टिव की वजह से भी पॉल्यूशन होता है, उसको मिट्टी में अगर डंप कर दिया जाए तो वहां की जो जैव विविधता है वो भी खराब हो सकती है। तो ऐसे में हम फ्यूजन टेक्नोलॉजी की तरफ जाएं तो सबसे पहली चीज तो ये रेडियो एक्टिव कम रहेगा। दूसरा, इसका डीके बहुत जल्दी हो सकता है, ठीक है, मतलब जो भी यहां से वेस्ट मटेरियल निकलेगा वो बहुत जल्दी आप उसको समाप्त कर सकते हैं। जबकि अगर हम बात करें फिशन की, मतलब जो हम न्यूक्लियर रिएक्टर प्रेजेंट टाइम पे यूज कर रहे हैं उसमें फिशन टेक्नोलॉजी का यूज हो रहा है, तो यहां पर जो भी वेस्ट इससे निकलता है बहुत ज्यादा हार्मफुल होता है।
हार्मफुल क्यों होता है? क्योंकि इसमें रेडियो एक्टिव एक्टिविटी बहुत ज़्यादा होती है और इसको आप इजीली जो है डीके भी नहीं कर सकते, कम से कम हंड्रेड ईयर्स लग जाते हैं इसको डीके करने में, ठीक है। तो इसके वेस्ट को मैनेजमेंट करने में भी बड़ी परेशानी आ जाती है, तो इसीलिए फ्यूजन हमारे लिए एक बेटर सोर्स ऑफ एनर्जी हो सकता है। दूसरा, फ्यूजन एनर्जी में हमें किसी भी तरीके से फॉसिल फ्यूल की जरूरत नहीं होती, लाइक ऑयल, गैस, इन सबको बर्न करने की कोई जरूरत नहीं है। और ये अगर बर्न नहीं होंगे तो ग्रीन हाउस गैस भी जनरेट नहीं होंगी, और जो हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम होती है फॉसिल फ्यूल को बर्न करने के बाद श्वसन संबंधी प्रॉब्लम होती है, वो भी सॉल्व हो जाएँगी। चलिए, तो ये इंपॉर्टेंट हो गया। उसके बाद अगला देखिए, इसमें जो फ्यूजन टेक्नोलॉजी है, अभी हमने देखा था रिएक्शन किस तरीके से चल रही है, तो यहाँ पर हाइड्रोजन के आइसोटॉप्स को यूज किया जाता है। और हाइड्रोजन आप जानते हैं पृथ्वी पर बहुत ज्यादा है, पूरे समुद्र भरे पड़े हैं, एच टू ओ है पूरे समुद्र में, तो ऐसे में यहाँ पर आप हाइड्रोजन को अनंत मात्रा में प्राप्त कर सकते हैं और इससे मिलियंस एंड मिलियंस ईयर तक आपको फ्यूल की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। तो this is the another important aspect of fusion energy. Now next thing, यहां पर फ्यूजन एनर्जी का अगर आप यूज करते हैं तो किलोग्राम के, किलोग्राम पर किलोग्राम बेसिस पर आपको फोर टाइम्स ज्यादा एनर्जी देता है ये फिशन के रेस्पेक्ट में, और साथ में फोर मिलियन टाइम्स, देखिए यहां पर ध्यान से देखिएगा, four million times more energy than burning oil और कोल। मतलब जितनी एनर्जी आप कोल या ऑयल को बर्न करने से प्राप्त करते हैं उससे चार मिलियन गुना, मतलब चालीस लाख गुना आपको एनर्जी फ्यूजन एनर्जी से प्राप्त हो जाएगी, और सिर्फ इसमें हाइड्रोजन का यूज होगा। सोचिए कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है और कितना बेटर होगा ये टेक्नोलॉजी अगर आ जाता है तो। अगर चैलेंजेस की बात करें सर, तो चैलेंजेस में इसके लिए सबसे बड़ा चैलेंज है कि तीन चीजों की रिक्वायरमेंट होती है फ्यूजन एनर्जी पर बेस्ड रिएक्टर को चलाने के लिए। अब ये तीन चीजें क्या है? पहला तो है आपको अधिक डेंसिटी का प्लाज्मा चाहिए, और हमने अभी देखा था कि प्लाज्मा बेसिकली गैस होती है, हॉट गैस होती है जो कि आयन, आयोनाइज्ड होती है, उसमें कुछ पॉजिटिव आयंस हैं, कुछ निगेटिव आयंस हैं। तो ऐसे में इसकी डेंसिटी को प्राप्त करना अपने आप में चैलेंजिंग हो जाता है। दूसरा सर, टेम्परेचर बहुत ज्यादा चाहिए। मैंने अभी डिस्कशन किया था आप लोगों के साथ कि इसमें स्टार्स के बराबर आपको टेम्परेचर की जरूरत होती है। अगर आपने इतना टेम्परेचर नहीं दिया तो आपका रिएक्टर स्टार्ट ही नहीं होगा। ओके, तो आप एनर्जी प्राप्त ही नहीं कर पाएंगे, क्योंकि दो स्मॉल एटम्स को फ्यूज करने में आपको बहुत ज्यादा एनर्जी चाहिए, तभी वो फ्यूज होके आपको एनर्जी दे सकता है। उसके बाद एनर्जी की हमने अभी बात करी ली, तो ये तीन चीजें हो गई, प्लाज्मा, टेम्परेचर और एनर्जी। इन तीन चीजों की आपको जरूरत पड़ेगी।
उसके अलावा फ्यूजन रिक्वायर्ड में काफ़ी हाई टेम्परेचर एंड प्रेशर की भी जरूरत होती है। देखिए प्रेशर भी आपको हाई चाहिएगा, तो स्टार्स के बराबर आपको अगर टेम्परेचर प्राप्त करना है तो इतना ज़्यादा प्रेशर आपको अप्लाई करना पड़ेगा उस पर, ठीक है। तो ये कुछ चैलेंजेस अभी भी इस टेक्नोलॉजी के साथ बने हुए हैं। Some important fact for prelims. Sir अगर बात करें कि क्या कोई इंटरनेशनल लेवल पर प्रोग्राम चलाया जा रहा है इस एनर्जी को लेकर, तो आपने जरूर एक नाम सुना होगा इटर, I T E R, ठीक है। तो वर्ल्ड का लार्जेस्ट इंटरनेशनल फ्यूजन फैसिलिटी है ये, जिसको 2007 में फ्रांस में एस्टैब्लिश किया गया था और भारत भी इसका एक पार्ट है, ठीक है। इसके अलावा अगर आपको मैं बताऊं, फ्यूजन टेक्नोलॉजी में जो लीडिंग रिसर्च की हुई है वो है आई ए ई ए, एक एजेंसी है आई ए ई ए, इसका नाम है इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी। इन्होंने ही बेसिकली इसमें रिसर्च स्टार्ट किया था, ओके। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट हो गए प्रीलिम्स के लिए। बाकी आपको इस टॉपिक में अब कुछ भी पढ़ने की जरूरत नहीं है, और जो मैंने क्वेश्चन दिखाया था आपको 2018 का, ये आप अब अच्छे से सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है, क्योंकि मैंने यहाँ पर सारी चीज़ें बता दी हैं कि न्यूक्लियर एनर्जी प्रोग्राम को कंटिन्यू करने के क्या-क्या निगेटिव इम्पैक्ट हमें देखने को मिल सकते हैं। अच्छा, एक दो चीज़ें और बता देता हूँ इसमें और निगेटिव इम्पैक्ट क्या है। अगर हम न्यूक्लियर एनर्जी प्रोग्राम को स्टार्ट रखते हैं तो इसमें आप वाटर का भी यूज़ करते हैं रिएक्टर को कूल करने के लिए, कूलेंट के रूप में वाटर का यूज करते हैं। और फिर जब वाटर गर्म हो जाता है तो उसको आप रिवर में या फिर ओशन में ऐसे ही फ्लो कर देते हैं, और इसकी वजह से वहां पर आप देखते होंगे कभी-कभी बहुत सारी फिशेस की डेथ हो जाती है, ठीक है। तो यहाँ की जो बायोडाइवर्सिटी है या फिर कहें यहाँ का जो इकोसिस्टम है उस पर भी इसके निगेटिव इम्पैक्ट पड़ते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से कुछ पॉइंट्स को शामिल करते हुए आप इस क्वेश्चन को आंसर करेंगे, और आप चाहें तो अपने आंसर को कमेंट सेक्शन में भी लिख सकते हैं, ठीक है। मैं कमेंट सेक्शन में भी आपके आंसर को देख के बता दूंगा कि नेक्स्ट टाइम पे, अ, जो लेक्चर होगा हमारा कि आपने किस तरीके का उसमें, अ, पॉइंट्स को शामिल किया था और किस तरीके से आपको कुछ पॉइंट्स एडिशन के रूप में, अ, वहां पे शामिल करने थे, ठीक है। तो चलिए इस लेक्चर को हम यहीं पर एंड करते हैं, मिलते हैं न्यू लेक्चर में न्यू टॉपिक के साथ। अगर आपको लगता हो कि कोई टॉपिक इस वीक मैंने मिस कर दिया है तो आप उसका नाम भी कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, सो that मैं नेक्स्ट लेक्चर में उनको कवर कर दूं। ओके, चलिए, थैंक यू सो मच।